नमस्कार आप देख रहें नेशनमन मैं हूं निरेश्टियागी जीवन अनमोल है ये माना जनाब पढ़लिक कुछ बनना मेरा भी है ख्वाब लेकिन भूके पेट मैं ख्वाब कहां से सजाऊं बिना मजदूरी की ये खाना कहां से लाओं ये आवाज है फरीदाबाद के नरियाला गाओं में इस्तित इट के भटो पर दरजनों की संख्या में काम करने वाले मासूम बच्चों की हालातों के मारे ये बच्चे इस्कूल की जन्हें परीजनों के साथ रोजाना इट भटो पर मजदूरी करने के लिए जाते हैं देखिए मजबूरी और खेल खेल में हो रही मजदूरी पर हमारी ये रिपोर्ट हरियाना सरकार के लाग परियासों के बाद भी हरियाना से बाल मजदूरी रुकने का नाम नहीं ले रही है ऐसा ही कुछ नजरा उस समय नेशन वन के कैमरे में कैद हुआ जब फरीदाबाद के नरियाला इस्तित इट के भटे पर दरजनों की शंख्या में मासूम मजदूरी करते नजरा है जिसे देख जब हमने भटे पर मौजूद मुंसी से बात की तो बेसरमी की हदों को पार करते हुए आख खुद ही सुनिये क्या कहां मुंसी थे बच्चे काम नहीं करते हैं रोटी पानी खाने के लिए जैसे आते हैं तो बीच बच्छों बाते हैं वहीं जब इस पूरे मामले को लेकर छाइसा थाना अध्यक से बात हुई तो उन्होंने कहा कि इस मामले की वह गंभीरता से जात करेंगे और यदि कोई दोसी बाया जात पर है तो उसके खिलाब कारवाइगी जाएगी वहीं परीजुनों से बाद की गई तो उन्होंने स्विकारा की बच्चों से ठेके में काम कराते हैं जिसके बदले में वो मुंसी से पैसे लेते हैं पेने भालमजदूरी की आडी वह रदे भालमजदूरी कि मुटेश करें अधैर कर लाय करें. विद्धियो आसिल करें ग और वीडियो में बड़ा दे बात करेंगे ड़े हैं जैसा होगा. उस परात कर दें सबी तुम ले टहुं है कितना काम करने के वह से कर रहे तुम्हारे से का मिलते के प्रविन के व क्षे नहीं ने कितने पैसे देते हैं एक बच्चे के कितने पैसे हैं इता ठेका का इसावा हमारा अच्छा मतलब सारे बच्छों के जब कामाम करा तो ठेकर आपको मिलते हैं पैसे फरीदाबाद से शरूप सिंगी रिपॉर्ट मेरे साथ इतना ही देखते रहिए नेशनवन नमस्कार